ये जो विलायत पलट इक़बाल है, ये बिल्कुल बदला हुआ इक़बाल है। ये जिसको कहते हैं ना कि मेटामार्फोसिस हो गया, जैसे उनका इंटेलेक्चुअल मेटामार्फोसिस हो गया हो, बौद्धिक रूपांतरण हो गया हो। हिंदुस्तानी मुसलमान को अपने को हिंदुस्तानी मुसलमान नहीं कहना चाहिए, क्योंकि मुसलमान का कोई देश नहीं होता। इससे स्पष्ट और कुछ हो सकता है। यदि मुसलमान का कोई देश नहीं होता तो हम फिर कैसे माने कि किसी आड़े वक्त में भारत नाम के देश के प्रति वो वफादार रहेंगे? चुका हूँ। अब तीसरा, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसा, इसका क्या अर्थ? कलीसा बोलते हैं चर्च को। अल्लामा इक़बाल ताल ठोक के कह रहे हैं कि दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, मतलब हम जीतते जीतते यूरोप पहुंचे, हमने यूरोप के देश जीते और यूरोप के देश में रहते थे ईसाई लोग, जो लोगों के चर्च थे, कलीसा थे, तो हमने उन कलीसाओं पर कब्जा किया, उन्हें तोड़ा, उन पे मस्जिद बनाई और उन पे अजाने दी। हमारे देश में जो सार्वजनिक विमर्श या पब्लिक डिस्कोर्स चलता है, उसकी एक बहुत बड़ी कमजोरी है, वो ये है कि पूर्ण सत्य न बोलना। इसका कारण क्या है? भय। और ये भय उस वक्त सबसे ज़्यादा होता है जब मुस्लिम विमर्श होता है। तो मुस्लिम विमर्श में सबसे ज़्यादा भयग्रस्त रहते हैं हम लोग। ये भय क्या है? ये भय ये है कि यदि हम मुस्लिम विचारकों, मुस्लिम नेताओं के बारे में पूर्ण सत्य बोलेंगे तो लोग हमें सांप्रदायिक कहेंगे, कम्युनल कहेंगे, या हमारे हमारे बातों को ये कहेंगे ये समाज में विभाजनकारी बातें हैं, ये हेट स्पीच है। इस डर से लोग पूर्ण सत्य नहीं बोलते। पर इसका परिणाम ये है कि अब भारत में आज भी इस बात पे बहस चल रही है कि भारत के बंटवारे में, बंटवारे के लिए कौन जिम्मेदार है। उसका कभी हम लोगों ने जो मुस्लिम विचारक हो गए हैं, जैसे कि सर सैयद अहमद, अल्लामा इक़बाल, जिन्ना और हमारे ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, इनके बारे में पूर्ण सत्य बोला ही नहीं और न लिखा। पर यदि हमने इनके बारे में पूर्ण सत्य बोला होता तो हमको पता लग जाता कि इन्हीं लोगों के विचारों में, इनके ही व्याख्यानों में, इन लोगों के ही लेखन में पाकिस्तान के बीच छुपे हुए। ऐसे उदाहरण के तौर पर मैं आपको एक बात बताता हूँ कि अल्लामा इक़बाल के बारे में आम हिंदू क्या जानता है? जो अच्छे खासे पढ़े लिखे लोग हैं, यानी मैं नब्बे परसेंट हिंदुओं के बारे में बात कर रहा हूँ, को अल्लामा के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानते। वो सिर्फ ये जानते हैं कि इन्होंने वो सारे जहाँ से अच्छा गीत लिखा था, उस आधार पर वो ये निष्कर्ष निकालते हैं ये कोई एक बड़े देशभक्त आदमी थे, इन्होंने ये कहा था कि सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, और खा के वतन का मुझको हर जर्रा देवता है, जन्नत की ज़िंदगी है इसकी फजा में जीना। कुछ लोग ये समझते हैं कि अल्लामा इक़बाल कोई बहुत हिंदू मुस्लिम एक एकता में विश्वास रखने वाले, सब धर्मों की एकता में विश्वास रखने वाले सेकुलर किस्म के आदमी थे, क्योंकि वो उन्होंने कहा था ना भाई कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा। और भी है इनके <clears throat> काबे में बुत कदे में है यकसा तेरा जिया, जिया माने रोशनी, तो वो कहते हैं काबे में बुत कदे में है यकसा तेरा जिया, मैं इम्ताज देरो हरम में फंसा हुआ। तो वो कहते हैं कि भाई मंदिर और मस्जिद में एक ही परमात्मा का प्रकाश है। तो ऐसी बातों से लोग समझता है कि वो कोई बहुत सर्वधर्म सर्वभाव में विश्वास करने वाले, सभी धर्मों का सम्मान करने वाले या ऐसे आदमी हैं। कुछ हिंदू लोग ये भी समझते हैं कि ये इन, इनको भारतीय सभ्यता indian civilisation पे बड़ा नाच था, क्योंकि वो कहते थे ना कि ईरान और मिस्र रोमा सब मिट गए जहाँ से, बाकी मगर है अब तक नामो निशा हमारा। लोग समझते इनको भारतीय सभ्यता पर बड़ा गर्व है। कुछ लोग उनको ये भी समझते हैं कि ये कोई बड़े क्रांतिकारी थे, वामपंथी क्रांतिकारी थे। उन्होंने कुछ कम्युनिस्ट नेताओं पे कुछ नज़में कही हैं, जैसे एक मार्क्स की आवाज़, कार्ल मार्क्स की आवाज़, या बोल्शेविक रूस, ये नज़में हैं सब उनकी। लेनिन खुदा के हुजूर में, सरमाया और मेहनत मीन्स कैपिटल एंड लेबर, ऐसी कुछ उनकी नज़में हैं। तो लोग ये समझते हैं कि ये कोई बड़े वैसे वो हैं। एक और उनकी वो आ, फरमान खुदा करके एक है नज्म, जो तो मैं कॉलेज जीवन में देखता था कि हमारे जो वामपंथी संगठन थे वो हर सम्मेलन में इसको गाया करते थे, और जो मजदूर थे वामपंथी संगठनों के मजदूर संगठन थे वो भी इसको गाया करते थे। और उसका अंदाज ये लगाते, वो ये समझते थे कि ये कोई वामपंथी क्रांतिकारी आदमी था अल्लामा इक़बाल। वो कविता अच्छी है, इसमें कोई शक नहीं। उठो मेरे दुनिया के गरीबों को जगा दो, काखे उमरा के दरो दीवार हिला दो, सुल्तान ये जमहूर का आता है जमाना, जो नक्श कोहन तुमको देखें उनको मिटा दो, जिस खेत से दहका को मयस्सर नहीं रोजी, दहका माने किसान, जिस खेत से दहका को मयस्सर नहीं रोटी, उस खेत की हर खोसाए गंदुम को जला दो। खोसा गंदुम माने, गंदुम माने तो गेहूं को, और खोसा माने उसकी बाली।
तो ये, ये वाकई में लगता है बड़ी क्रांतिकारी बात थी। पर दोस्तों ये आधा सत्य है, ये सिक्के का सिर्फ एक पहलू है, सिक्के का दूसरा पहलू मैं आज आपको बताऊंगा। अल्लामा इक़बाल की जो शायरी है वो दो फेज में है, दो दौर हैं उसके। पहला दौर 1899 से लेके 1905 तक, ये ही वो दौर है जब उन्होंने ये सब देशभक्ति, राष्ट्रवाद और इसकी कविताएं कही। जब वो कहते थे कि वतन की फिक्र करना था, मुसीबत आने वाली है और तेरी बर्बादियों के मशवरे हैं आसमानों में, और नहीं समझोगे तो मिट जाओगे हिंदुस्तान वालों, तुम्हारी दास्तां तक भी न होगी दास्तानों में। लोग समझते बड़े राष्ट्रवादी थे इसको सुनकर। तो ये राष्ट्रवाद, देशभक्ति, सर्वधर्म समभाव, indian civilisation पर गर्व, ये सब इसी दौर की कविताएं हैं। ये पहला दौर है। ये एक राष्ट्रवादी, देशभक्त, सर्वधर्म समभाव वाला इक़बाल है। पर फिर इक़बाल उच्च अध्ययन के लिए विलायत जाते हैं और 1908 में वहाँ से लौट के आते हैं। ये जो विलायत पलट इक़बाल है, ये बिल्कुल बदला हुआ इक़बाल है। ये जिसको कहते हैं ना कि मेटामार्फोसिस हो गया, जैसे उनका इंटेलेक्चुअल मेटामार्फोसिस हो गया हो, बौद्धिक रूपांतरण हो गया हो। और जी वहाँ से लौटने के बाद जो पहली नज़म उन्होंने कही, उसका नाम है तराना-ए-मिल्ली। तो यह मिल्लत शब्द, मिल्ली, मिल्लत शब्द का संक्षिप्त है। मिल्लत का अर्थ होता है, उसका मैं डिक्शनरी मीनिंग आपको बताता हूँ। The world community of Muslims bound together by ties of Islam. Islam के बंधनों से बंधी हुई एक कम्युनिटी है ना, मुसलमानों की एक कम्युनिटी। तो इसकी एक खासियत है मिल्लत की कि bound by ties of Islam. तो एक आदमी जो मुसलमान नहीं है उसका यहाँ कोई काम नहीं, ये सिर्फ मुसलमानों का एक कम्युनिटी है। नॉन मुस्लिम क्योंकि इस्लाम की टाइज से बंधा हुआ नहीं है, इसलिए इसे नॉन मुसलमानों की कोई काम नहीं है। तो ये जो नज्म है तराना-ए-मिल्ली, ये मुसलमानों के लिए एक्सक्लूसिवली, तो उसका टाइटल ही कह रहा है कि तराना-ए-मिल्ली। अच्छा, मजे की बात यह है कि वो कुछ लोग ये कहते हैं कि इन्होंने वो जो तराना हिंदी लिखी थी सारे जहाँ से, उसके जवाब में लिखी थी, क्योंकि मुसलमान लोग इनको ताने दिया करते थे। और दूसरी खासियत ये है कि ये उसी बहर में है, ये जिसको उसी बज़्म में, उसी मीटर में, और उसके रदीफ और काफिये भी वही है। तो इसलिए लोग बोलते हैं कि शायद ये उसके जवाब में लिखी गई है। ये तो काफ़ी बड़ी है, पर इसका पहला शेर भर हमारे काम का है। उसमें कहते हैं कि चीनो अरब हमारा, हिंदोस्तां हमारा, और मुस्लिम है हम, वतन है सारा जहां हमारा। तो ये वही अल्लामा इक़बाल है जो पहले कहते थे कि हिंदी है हम, वतन है हिंदोस्तां हमारा। तो इन दोनों में फर्क क्या है?
जब आप ये कहते हो कि हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा, तो इसका मतलब ये है कि हमारी पहचान हिंदुस्तान नाम के एक देश से है, या ऐसा कहें हिंदुस्तान नाम के एक भूखंड से है, एक टेरिटरी से है। हम अपनी पहचान इस भारत भूमि से करते हैं। अब जब आप कह रहे हैं कि हम मुसल-, मुस्लिम हैं, हम मतलब आप भूमि की महत्ता को छोड़ देते हो, या भारत हमारे लिए एक मातृभूमि है, तो अब आपके लिए मातृभूमि या वतन से कोई मतलब नहीं, आपके लिए मजहब सबसे पहला। हम अपने मजहब की जो रिलीजियस आइडेंटिटी है उसको महत्ता देते हैं, टेरिटोरियल आइडेंटिटी या जाग्राफिकल आइडेंटिटी को महत्ता नहीं देते। चलो यहाँ तक तो ठीक था, एक आदमी की कई आइडेंटिटी होती है, लोग जिसको महत्ता देते हैं, अगरचे ये भी बड़ी बात है, पर ठीक है। अगली बात एक खतरनाक बात है, वो कहते हैं कि वतन है सारा जहां हमारा। अभी कल तक तो वो कहते थे कि हिंदी है हम, वतन है हिंदुस्तान हमारा। तो हिंदुस्तान जब तुम्हारा वतन था तो उसमें क्या था? वतन की एक खासियत, वतन माने ये उर्दू का शब्द है जिसका सीधा सा अर्थ होता है मातृभूमि। बिल्कुल मातृभूमि और वतन एक ही चीज़ है। तो जो हमारी मातृभूमि होती है उसकी एक खासियत होती है, मातृभूमि के प्रति हमें एक विशेष स्नेह होता है। इसका ये कदापि मतलब नहीं है कि दूसरी देशों से या दूसरी भूमि से हमें कोई नफरत है या दुश्मनी, बिल्कुल नहीं। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे हम अपनी माँ से विशेष प्रेम करते हैं, पर इसका कदापि मतलब नहीं कि दूसरी बुजुर्ग महिलाओं से हमको कोई नफरत है या दुश्मनी है। नहीं, इस चीज़ को सिद्ध करने की जरूरत नहीं, स्वयं सिद्ध है कि हमको अपनी माँ से एक विशेष प्रेम होता है, ऐसे ही अपने मातृभूमि से विशेष प्रेम होता है। पर यह प्रेम की एक खासियत होती है, ये इस हद तक होता है कि हम इसके लिए बड़े से बड़ी कुर्बानी देने के लिए तैयार रहते हैं। तो मातृभूमि से के लिए आदमी कितना भी बड़ा त्याग कर सकता है, यानी वो मातृभूमि के लिए जान दे भी सकता है और जान ले भी सकता है। ये मातृभूमि, ये वतन की विशेषता है। जो सैनिक बॉर्डर पर तैनात होते हैं, जब युद्ध होता है तो वो जान लेते भी तो है ना, तो क्या के लिए लेते हैं? अपनी मातृभूमि के लिए, इसी की रक्षा के लिए। तो मातृभूमि की ये खासियत है, उस, उसके प्रति त्याग और बलिदान की भावना होती है। तो जब यदि भारत आपका जब तक वतन था तो आप इसके प्रति त्याग, बलिदान, जान देने और लेने की आपकी भावना थी आपके मन में। अब जब आपने कह दिया हमारे तो पूरी दुनिया वतन है, तो वो कहाँ रह गई वो भावना? अब तो तुम्हारे लिए जैसा भारतवर्ष वैसा अर्जेंटीना, जैसा भारतवर्ष वैसा उरुग्वे या, या आइसलैंड या तुम्हारे मंगोलिया, कुछ भी सब बराबर हो गए। तो मतलब भारत के प्रति जो देश त्याग और बलिदान की भावना थी वो अब डाइल्यूट हो गई।
ये इस की इसका फर्क है। और यही, यही, यही वो चीज़ है जब वो ये कहते हैं कि मुस्लिम है हम, वतन है सारा जहां हमारा, ये पाकिस्तान की दिशा में बढ़ाया गया पहला कदम था। जब तुमने भारतवासियों से ये कह दिया कि भाई ये तो न तुम भारतवासी हो, माने ये भारत के मुसलमानों से बोल रहे हैं क्योंकि ये मिल्ली को मिल्लत को वो कर रहे हैं, तो कह दिया कि भाई न भारत तुम्हारा, ना तुम भारतीय हो और ना भारत तुम्हारा वतन है, तो अब इस भारत का कुछ भी हो, इसे कितने टुकड़े हो क्या फ़र्क पड़ता है। एक आ, आप कुछ दिन पहले तक, ये सन आज से तीस बत्तीस साल पहले दुनिया में एक देश होता था, उसका नाम था USSR, Union of Soviet Socialist Republic, आप लोगों ने पढ़ा होगा ना। और कम्युनिस्टों का तो वो स्वर्ग था, समझ गया ना, वो टूट गया, उसके दस पंद्रह कितने टुकड़े हो गए। जब रूस टूटा तो आपको कोई दुख हुआ? कोई दुख नहीं हुआ। या आपको कोई धक्का लगा? कोई धक्का नहीं लगा। क्यों नहीं लगा? क्यों? कि आप रूसी नहीं हो, रूस आपका वतन नहीं है। भाई जो देश हमारा, ना हम रूसी हैं और ना रूस हमारा वतन है, तो उसके कितने टुकड़े हो। हाँ, ऐतिहासिक महत्ता के लिए हम जानेंगे कि यार ये क्यों टूटा, इसके टूटने से वर्ल्ड पॉलिटिक्स पे क्या प्रभाव पड़ेगा। अब जो दो, दो ध्रुव की थी अब एक ध्रुव हो गया तो अब इसका क्या हो, ये सब तो ठीक है, पर हमको कोई व्यक्तिगत तौर से धक्का नहीं लगा। तो जब यही बात है, जब तुमने कह दिया कि हम भारतीय नहीं है, भारत हमारा वतन नहीं है, तो भारत का कुछ हो, हमें क्या लेना देना। ये ही वो बात थी, इसी बात ने पाकिस्तान के लिए इमोशनल ग्राउंड तैयार किया। मुसलमानों के मन में एक इमोशनल ग्राउंड तैयार होने लगा। अब अभी पूरी तरह से ना, वो एकदम से एक वायरस आ गया उसका। अच्छा, इस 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 नज्म की दो बातें और बताना चाहिए अगर सिर्फ। एक तो इस पूरी ये नज्म का भारत से कोई संबंध नहीं, ये अरबों की उपलब्धियां गिनाता है। ये नज्म जो है इसके अरबों की उपलब्धियां गिनाता है। एक उसके उदाहरण के लिए मैं एक शेर आपको बताऊंगा। इस नज्म का एक शेर है, ऐ गुलिस्तान अंदलुस वो दिन है याद तुझको, था तेरी डालियों पे जब आशियां हमारा। अंदलूसिया बोलते हैं स्पेन को। तो अल्लामा इक़बाल कह रहे हैं, ऐ स्पेन के वासियों, वो तुम तुमको याद है जब हमारा तुम पे शासन था, था तेरी डालियों पर जब आसियां हमारा। मतलब ये अरबों ने करीब सात एक सौ साल स्पेन पर उनका शासन रहा है। एक तारिक का नाम सुना होगा, तारिक बिन जियाद, उसने 711 में स्पेन पर हमला किया और उसको जीत लिया, और फिर वहाँ 700 साल उनका शासन रहा। फिर क्रिश्चियन लोगों ने इनको वहाँ से खदेड़ दिया चौदह सौ कुछ में, सात एक सौ साल बाद। तो वो उसको याद कर रहे हैं।
कि ए स्पेन के वासियों, क्या तुमको याद है जब हमारे तुम पे शासन था? ये बात कितनी, क्या कहना चाहिए, ये ये खुले आम एक Imperialism की वकालत करना है आप, ये खुलेआम अरबी साम्राज्यवाद की प्रशंसा करना है। इसकी गंभीरता को समझने के लिए इसको अपन ऐसे समझ सकते हैं कि अंग्रेजों ने हम पे 200 साल शासन किया, अब कोई अंग्रेज आके हमसे यदि ये बोले है गुलिस्तान है हिंदुस्तान, वो दिन याद तुझको था तेरी डालियों पे जब आसिया हमारा, जरा कल्पना करो हमको कितना बुरा लगेगा। पर अल्लामा इक़बाल को इस बात की कोई चिंता नहीं कि मेरा ये शेर स्पेन वासी भी पढ़ सकते हैं, तो एक स्पेन वासी आप यदि पढ़े आज तो क्या सोचेगा अल्लामा इक़बाल के बारे में। पर अल्लामा इक़बाल अब इस्लामी साम्राज्यवाद के प्रवक्ता होकर हमारे सामने आते हैं, जो खुले आम कह रहे हैं कि ऐ गुलिस्तान अंदलुस। एक शेर और सुनिए, मतलब किस तरह से अर, अरबों की उपलब्धियों को अपनी उपलब्धि, अरबों की उपलब्धि थी, भारत का क्या लेना देना था इसको। भारत का कोई मुसलमान भी स्पेन पर शासन करने नहीं गया था। बाकी उस वक्त जब स्पेन पर उन्होंने कब्जा किया था, भारत में मुसलमान ही नहीं थे, क्योंकि 711 में तारिक घुसा और 712 में बिन कासिम यहाँ आया। तो यहाँ कितने मुसलमान थे जब सिंध पे हमला किया जब उसने तो। अच्छा, दूसरी चीज एक, एक और शेर सुनिए जो और एक चीज बताता है कि इक़बाल बिल्कुल कैसे बदल गए हैं। वो कहते हैं ए मौजे दजला, ए मौजे दजला मतलब ए दजला की लहरों, ए मौजे दजला वो दिन है याद तुझको, ए मौजे दजला <clears throat> तू भी पहचानती है हमको, अब तक है तेरा दरिया अफसाना ख्वां हमारा। माने ए दजला की लहरों तुम हमको पहचानती हो, और लहर और तुम्हारी नदी, नदी में लहर होती तो वो पहले तो लहर से कह रहे हैं ए लहर तुम हमको पहचानती हो, और तुम्हारी नदी माने दजला नदी अभी तक हमारी कहानियां सुनाती है, अब तक है तेरी दरिया अफसाना ख्वां हमारा। मैं दजला नदी भारत की कौन सी कहानी सुनाती? दजला नदी का भारत से क्या लेना देना और भारतीयों का दजला नदी से क्या लेना देना, कुछ नहीं। ये वही अल्लामा इक़बाल है जो सारे जहां से अच्छा हम कहते थे, ऐ मौजे गंगा, ऐ आबे रूदे गंगा, वो दिन है याद तुझको, था <laughs> उतरा तेरे किनारे जब कारवां हमारा। आबे रूदे गंगा माने ऐ गंगा के बहते हुए पानी। तो अब पहले वो किसको संबोधित कर रहे? गंगा को, क्योंकि वो एक भारतीय ये मानते थे मैं भारतीय हूँ। भारत का आदमी गंगा को करेगा, यमुना को करेगा, कावेरी को करेगा, गोदावरी करेगा, नर्मदा को करेगा, उनकी नदियां हैं भारतीयों की। दजला से क्या लेना देना भारतीयों को? अच्छा, गंगा हिंदुस्तान की कहानी जानती है, अपन जानते हैं इस चीज़ को, पर दजला हिंदुस्तान की कहानी नहीं जानती, इसलिए वो अफसाना ख्वां नहीं हो सकती, हिंदुस्तान की कोई कहानी नहीं सुना सकती। वो तो अरबों को जानती है दजला नदी। दजला माने, अब बहुत से बेचारे लोग ये भी नहीं जानते होंगे कि दजला है कहाँ। दजला नदी इराक में है, उसी को अंग्रेजी में टाइग्रिस बोलते हैं।
तो अब ये दजला नदी को याद कर रहे हैं, गंगा को भूल गए। ये परिवर्तन है इक़बाल में, ये नया इक़बाल है। जो दजला नदी के जो बगदाद शहर है वो दजला नदी के किनारे बसा है और उसी में मुसलमानों के वो अब्बासी खलीफाओं के शासन रहे हैं, जिसको भारत के मुसलमान या दुनिया के सब मुसलमान मुसलमानों का स्वर्ण युग मानते हैं, वो अब्बासी खलीफाओं के शासनकाल को। उसी में वो हारून अल रशीद, मोमिन वगैरह बड़े बड़े खलीफा हुए, पर इसका भारत से कुछ लेना देना नहीं। तो अल्लामा इक़बाल अब भारत से हट चुके हैं और अब वो अरब की तरफ चले गए। ये उनके उसमें आया हुआ परिवर्तन है और यहीं से पाकिस्तान का वायरस आ गया था जो उनके विमर्श में। अरे दूसरी नज्म सुनिए उनको, जो जिसका चर्चा कभी कोई नहीं करता और वो सबसे इक़बाल की सबसे महत्वपूर्ण नज्म मैं मानता हूँ हमारे संदर्भ में, भारत के संदर्भ में। उसका नाम है वतनियत। वतनियत का शाब्दिक अर्थ होता है पैट्रियटिज्म, देशभक्ति। पर इस नज्म के साथ एक सबटाइटल लगा हुआ है, वो है वतनियत यानी वतन बहैसियत एक सियासी तसव्वुर के, मतलब वतनियत एज ए पॉलिटिकल कॉन्सेप्ट, वतनियत एक राजनीतिक अवधारणा के रूप में। तो विद्वानों का मत यह है कि जब ये सब टाइटल के कारण यहाँ पे वतनियत का अर्थ राष्ट्रवाद हो जाता है, Nationalism हो जाता है, तो कोई ठीक है, Nationalism मान के अपन चलते हैं। इसलिए आप यदि गूगल करोगे वतनियत नज्म के लिए तो कहीं बस वतनियत के का अर्थ अंग्रेजी में दिया रहेगा पैट्रियटिज्म और कहीं लिखा रहेगा Nationalism. तो मैंने बता दिया ये क्या चक्कर है। इसकी ये इसका एक एक शेर सुनिए आप। वो ये कहते हैं कि इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है और जो पैरहन इसका है वो मजहब का कफन है। तो इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड बताना पड़ेगा। वो ये कहते हैं कि दुनिया में नए नए विचार आ रहे हैं और इन विचारों को मुसलमान लोग भी अपना रहे हैं और उनमें से एक विचार है राष्ट्रवाद का। तो वो कहते हैं कि जो अच्छा, और इस विचार को, इन नए विचारों और नई अवधारणाओं को वो कहते हैं खुदा या बुत, बुत माने मूर्ति। तो वो कहते हैं कि ये जो राष्ट्रवाद का विचार है ये मुसलमानों ने नए विचार, नई अवधारणा के रूप में अपना लिया है, पर ये क्या चीज़ है, इसका क्या प्रभाव है? इन ताज़ा खुदाओं में, माने जो बहुत से विचार अपना लिए, उन सब विचारों में सबसे प्रधान है वतन, राष्ट्रवाद। तो वो कहते हैं इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, माने ये जो नए विचार है इनमें सबसे बड़ा विचार राष्ट्रवाद का है, और जो पैरहन इसका है वो मजहब का कफन है। पैरहन माने पोशाक।
और कफन मीन्स आप जानते हो क्या होता है। तो वो कहते हैं इस, यानी इसका भावार्थ ये है कि राष्ट्रवाद के विचार को अपनाना दीन इस्लाम की मौत है। ये इसका भावार्थ है। कविता में उसमें कहा जाता है, मेटाफर में, है ना, उपमा और रूपक में बातें होती हैं। तो सार की बात ये हुई कि जो चीज़ वतन के लिए अमृत तुल्य है, वही चीज़ इस्लाम मजहब के लिए हलाहल बिस है। ये तो हुआ इसका अर्थ। जो पैरहन इसका है वो मजहब का कफन है। अगला एक शेर और सुनिए। ये बुत माने फिर वही बुत माने यही राष्ट्रवाद, इस ये बुत के तरह सीधा तहजीब नबी है, गारत गरे कासाना ये दीन नबी है। माने ये जो वतन रूपी बुत है, ये जो राष्ट्रवाद रूपी बुत है, इसको तरासा है तहजीब नबी, माने नई सभ्यता ने। तहजीब माने सभ्यता, नई सभ्यता से उनका आशा पश्चिमी सभ्यता से। तो वो कहते हैं राष्ट्रवाद का विचार पश्चिम से आया है और मुसलमानों ने उसे अपना लिया है, पर इसका परिणाम क्या है? ये बुत के तरह सीधा तहजीब नबी है, गारत गरे कासाना दीन नबी है। दीन नबी माने इस्लाम, नबी का धर्म को गारत कर देने वाला है, नष्ट कर दे, गारत करना माने नष्ट करना, और कासाना मीन्स भवन या स्ट्रक्चर। तो वो कह रहे हैं कि ये जो राष्ट्रवाद का विचार है ये इस्लाम रूपी भवन या इस्लाम रूपी स्ट्रक्चर को नष्ट कर देने वाला है। इन दोनों शेर का भावार्थ क्या है? इन दोनों शेरों का भावार्थ ये है कि इस्लाम मजहब और राष्ट्रवाद में छत्तीस का आंकड़ा है, यही है ना, जो गारत गरे का आसान है दीन नबी है, नबी के दीन को माने इस्लाम को नष्ट कर देगा, वो उसके भवन को नष्ट कर देने वाला है, और जो इसके लिए अमृत है वो उसके लिए विष है। तो उसका सार ये है कि इनमें छत्तीस का आंकड़ा है, और इसका असली अर्थ ये होता, फाइनल अर्थ, कि कोई भी मुसलमान एक साथ या कोई भी व्यक्ति एक साथ सच्चा मुसलमान और सच्चा देशभक्त नहीं हो सकता। आप यदि सच्चे मुसलमान बनोगे तो राष्ट्रवादी नहीं हो सकते, और यदि राष्ट्रवादी बनोगे तो इस्लाम के लिए मौत के समान है, तो आप वो नहीं हो सकते। देखिए आप इक़बाल को देखिए, कहाँ पहुंच गए इक़बाल। कोई कल्पना कर सकता कि इक़बाल वो ये वही इक़बाल है क्या जो कहता था कि खाके वतन का मुझको हर जर्रा देवता। अब वो कह रहा है कि ये मज मैंने इसका सार ये है कि जो राष्ट्रवाद है या वतन परस्ती है, ये इस्लाम मजहब के लिए मौत के समान। अच्छा, और वो इसको क्या बोलते हैं कि ये वो बुत है। तो ये इसके पीछे वो अपने उनके कई भाषण भी हैं जिनमें वो ये बताते हैं कि ये क्यों ऐसा हम इसको मानते हैं।
अगला शेर सुनिए आप इसका, इसका अगला शेर और मजेदार है। वो कहते हैं कि बाजू तेरा तौहीद की कुब्बत से कवि है। तौहीद मीन्स एकेश्वरवाद, तौहीद means monotheism. To be more precise, तौहीद का मतलब अपन ऐसा अंग्रेजी बात करना चाहिए, इस्लामिक मोनोथीज्म, है ना। तो वो कहते हैं इस्लामिक मोनोथीज्म, इस्लामिक एकेश्वरवाद जो है, इसकी तेरे बाजुओं में इस्लामिक मोनोथीज्म का बल है। बाजू तेरे तौहीद की कुब्बत से कवि है। तो इस मोनोथीज्म के बाद, या इस्लाम, सीधा बोलो, इस्लाम से प्राप्त बल तेरी भुजाओं में है। बाजू तेरा तौहीद की कुब्बत से कवि है, इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफ़वी है। तेरा देश क्या है? इस्लाम, हिंदुस्तान नहीं है, भारतवर्ष नहीं है। ये इसका अर्थ है। कहाँ गया वो इक़बाल जो कहता था हिंदी है हम? ये हिंदुओं को बताया गया? मेरे को नहीं मालूम बताया गया कभी। इस्लाम तेरा देश है, तू मुस्तफ़वी है। मुस्तफ़वी का मतलब होता है मुस्तफ़ा को मानने वाला। जैसे कि मार्क्स को मानने वाला मार्क्सवादी कहलाता है, ऐसे मुस्तफ़ा को मानने वाला मुस्तफ़वी। और मुस्तफ़ा हजरत मोहम्मद पैगंबर का एक और नाम है। वैसे इसका शाब्दिक अर्थ होता है चोजन वन, चुना हुआ। क्योंकि हजरत मोहम्मद को अल्लाह ने रसूल या नबी के रूप में चुना था, इसलिए उसको मुस्तफ़ा भी बोलते हैं। तो वो कह रहे हैं तू मुस्तफ़ा को मानने वाला है, तू मतलब मुसलमान है, इसलिए तेरा देश भारत नहीं है, तेरा देश तो इस्लाम है, मतलब मुसलमानों का कोई देश नहीं होता। ये, ये बता रहे हैं। आगे एक और आपसे सुनिए, नजारा ए देरीना, देरीना माने पुराना, नजारा ए देरीना जमाने को दिखा दे, ऐ मुस्तफ़वी खाक में इस बुत को मिला दे। माने तू कुछ ऐसा कर जिससे कि पुराने दृश्य, नजारा ए देरीना, लोगों के सामने आ जाए। अब वो क्या करना है तुझे उसके लिए? तो ये जो वतन रूपी बुत है, वतन रूपी जो मूर्ति है, तू इसको तोड़ दे, खाक में इस बुत को मिला दे। तो पुराने, जब वतन रूपी वो बुत को तोड़ेगा तो पुराने दृश्य कैसे उपस्थित हो जाएंगे? वही जब महमूद गजनवी सोमनाथ की मंदिर को तोड़ रहा था, जब तुम्हारे अल्लाह ये आलमगीर औरंगजेब काशी और मथुरा के मंदिरों को तोड़ रहा, ये तो पुराने दृश्य है ना, है? ये सामने आ जाएंगे, ये सब उनके गाजी हैं, ये सब उनके हीरो हैं। ये आलमगीर औरंगजेब और ये महमूद गजनवी भारतीय मुसलमानों के पक्की हीरो हैं। तो वो हीरो के द्वारा किए गए महान कर्तव्य सामने आ जाएंगे।
और अपना टीपू सुल्तान जिन्होंने मलया केरल में और मलाबार में और केरल में और तुम्हारी ये कुर्ग में जो विध्वंस किया था, वो सब सामने आ जाएगा, तो उससे बड़ा प्रसन्नता होगी कुछ लोगों को। ये वो इक़बाल है जो कहता था खा के वतन का मुझको हर जर्रा देवता, जो कहता था जन्नत की जिंदगी है इसकी फजा में जीना। अब वो कह रहा है इस खाक में मिला दो इस वतन को। क्या कभी हिंदुओं को ये चीज़ बताई गई है? अब इसका आखिरी शेर मैं आपको सुनाऊंगा, वो थोड़ा सा टिप वो है, वो एक वो है, वो कहते हैं अकवाम में मखलूक खुदा बढ़ती है इससे और कौमियत इस्लाम की जड़ कटती है इससे। इसमें एक सिद्धांत का प्रतिपादन किया, इसलिए मैं इसको महत्वपूर्ण समझता हूँ। अकवाम है कौम का बहुवचन, और कौम का मतलब होता है नेशन, राष्ट्र। तो वो कहते हैं कि अकवाम माने राष्ट्रों, है ना, बहुवचन, राष्ट्र का बहुवचन राष्ट्रों। तो राष्ट्रों में मखलूक खुदा माने अल्लाह की बनाई हुई, खुदा की बनाई हुई ये पृथ्वी बढ़ जाती है। तो ये बात तो सही है कि भाई कई राष्ट्र होते हैं तो जो पृथ्वी राष्ट्रों में बढ़ गई। अभी मेरे ख्याल से एक सौ पंचानवे छियानवे कितने देश हैं यहाँ तक तो ठीक है। कौमियत इस्लाम की जड़ कटती है इससे, और इससे क्या होता है कि कौमियत इस्लाम की जड़ कटती है। कौमियत इस्लाम क्या है? कौमियत इस्लाम का नियरेस्ट इंग्लिश ट्रांसलेशन है Islamic Nationalism, या कई जगह ये भी मिलेगा इस्लामिक कॉन्सेप्ट ऑफ नेशनलिटी। अब आप देखिए कि ये इससे कैसे इसकी जड़ कटती है। तो अब देखिए, एक अब जैसे मैंने बताया एक राष्ट्रवाद जो है, जैसे हम भारतीय राष्ट्रवाद कहते हैं, उसका वो है एक टेरिटरी है हमारे भारतवर्ष की, एक हमारी ज़मीन है, एक जाग्रफी है, एक भूखंड है हमारा, इसमें रहने वाले सभी लोग भारतीय हैं। ये भारत की जाग्रफिकल नेशनलिटी है, ये भारतीय राष्ट्रवाद की जाग्रफिकल परिभाषा है या टेरिटोरियल परिभाषा है, इसी को बोलते हैं टेरिटोरियल Nationalism. पर अल्लामा कहते हैं हम इसको नहीं मानते, हम तो कौमियत इस्लाम को मानते हैं। तो कौमियत इस्लाम का क्या मतलब? यहाँ दो चीज़ों को समझना पड़ेगा। जो जो वो Nationalism, जो जाग्रफिकल Nationalism है, उसका आधार क्या है? जैसे आप भारतीय हो, मैं भी भारतीय हूँ, तो इसका आधार क्या है? इसका आधार एक आपकी और मेरी दोनों की मातृभूमि भारत है, तो इसका आधार है मातृभूमि, और मातृभूमि होती वतन, मैं शुरू में बता चुका हूँ आपको। तो ये टेरिटोरियल Nationalism है, इसका आधार होता है मातृभूमि या वतन। और जो कौमियत इस्लाम का मतलब क्या है कि जो मैंने बताया कि हमारी हमारा जो आधार है, कौमियत इस्लाम का आधार क्या है, ये प्रश्न यहाँ भी पूछा जाना चाहिए। तो कौमियत इस्लाम का आधार ये है कि हम सब मुसलमान हैं, हमारे एक राष्ट्र होने का आधार क्या है कि हम सब मुसलमान हैं, और दूसरा इसका एक और मतलब है, इसमें और कोई दूसरे आदमी की कोई गुंजाइश नहीं, क्योंकि हमारा तो आधार ही इस्लाम है, दूसरा आदमी इसका सदस्य कैसे बन सकता है? जबकि हमारी जो टेरिटोरियल Nationalism उसमें जो यहाँ पैदा हुआ वो यहाँ का वो सदस्य है। तो टेरिटोरियल Nationalism एक इंक्लूसिव चीज़ है, और ये जो कौमियत इस्लामी एक्सक्लूसिव चीज़ है, ये नॉन मुसलमान का यहाँ कोई काम नहीं। अब प्रश्न उठता है कि इससे इसकी जड़ कैसे कटती है। देखिए, भारत और पाकिस्तान में, भारत में भी करीब बीस करोड़ हिंदू मुसलमान रहते हैं, पाकिस्तान में भी बीस बाईस करोड़ रहते हैं। अब थोड़ी देर की कल्पना करिए कि इन दोनों में युद्ध होता है। अब कौमियत इस्लाम के हिसाब से भारत का मुसलमान और पाकिस्तान का मुसलमान एक राष्ट्र को बिलोंग करते हैं, है ना। इसी को ये समझने की ये चीज़ है। सिर्फ मैं पूरी दुनिया के संदर्भ में, सिर्फ भारत पाकिस्तान के संदर्भ में बात करूंगा। तो चूंकि हमारी राष्ट्रीयता का आधार इस्लाम है और उसी को बोलते हैं उम मिल्लत, शुरू में बताई थी ना मिल्लत की वजह, तो उसका आधार मिल्लत है। <clears throat> तो मिल्लत के आधार पर पाकिस्तान का मुसलमान और भारत का मुसलमान एक ही राष्ट्र के सदस्य हैं, ठीक है, ये क्लियर हो गई। अब भारत और पाकिस्तान का युद्ध होता है, भारत की सेनाएं बॉर्डर पर खड़ी हुई है, वो भारतीय सेनाओं में कुछ मुसलमान सैनिक भी अपने यहाँ तो होते हैं, अपने यहाँ तो जनरल तक होते हैं, मुसलमान जनरल की लेफ्टिनेंट जनरल तक, सैयद अता हसनैन कई बार टीवी पे आता है, वो आप लोगों ने सुने होंगे उनके, वो मुसलमान था, शिया मुसलमान था, और वो लेफ्टिनेंट जनरल का, कश्मीर में कोर कमांडर था वो, पंद्रहवीं कोर का। तो अब भारतीय मुसलमान जो भारत की सेना में है, युद्ध होने की स्थिति में उसे पाकिस्तान की सेना में हंड्रेड परसेंट मुसलमान अपन जानते हैं, उन मुस्लिम सेना पे हमला करना चाहिए कि नहीं, उनको मारना चाहिए या नहीं? अब यहाँ पे फर्क आ जाता है। यदि वो वो सैनिक जो भारतीय सेना में मुसलमान सैनिक है, यदि वो कौमियत इस्लाम में विश्वास करता है तो वो नहीं करेगा, पाकिस्तान की सेना पे हमला नहीं करेगा। क्यों? वो तो उसी के देशवासी है, है ना भाई। अच्छा, अब यदि वो भारत की राष्ट्रीय बात जो कि टेरिटोरियल Nationalism है, भारतीय उसको बोलना चाहिए इंडियन Nationalism है, उसमें विश्वास करता है, तो उसकी जो काम क्या है, भारत की सीमाओं की रक्षा करना। तो वो भारत की सीमाओं की रक्षा करते हुए पाकिस्तान पर हमला करेगा। ये दो चीज़ क्लियर हो गई ना। अच्छा, पर मान लो अब दो स्थितियां, वो कर सकता है नहीं कर सकता। तो पहली अपन ये करें कि वो हमला करता है, वो पाकिस्तानी सैनिकों को मारता है, तो उसका क्या होगा कौमियत इस्लाम का, उसके हिसाब से तो नहीं करना था उसको। तो यदि वो करता है हमला तो कौमियत इस्लाम की जड़ कटती है। तो इसकी जड़ कटने में क्या चीज़ है? हमारा भारतीय राष्ट्रवाद या टेरिटोरियल Nationalism. ये है इस लाइन का अर्थ। फिर से सुनिए इसको, इक़बाल की शायरी थोड़ी जटिल होती है। <clears throat> नज़ारा ये देरीना जमाने को दिखा दे, ए मुस्तफ़वी खाक में इस बुत को मिला दे। अकवाम में मखलूक खुदा बढ़ती है इससे और कौमियत इस्लाम की जड़ कटती है इससे। मतलब अल्लामा इक़बाल भारतीय राष्ट्रवाद और राष्ट्र की अवधारणा ही में विश्वास नहीं करते। वो राष्ट्र जो एक भूमि से जुड़ा हुआ है उसमें वो विश्वास ही नहीं करते। अब एक चीज़ मैं बताता हूँ, अल्लामा इक़बाल ने बहुत सारा साहित्य फारसी में लिखा हुआ है, तो वो फारसी में ज़्यादा स्पष्टता से बोलते हैं। मैं उनकी एक फारसी कृति है रमूजे बेखुदी, उसका एक छोटा सा पैरा आपको पढ़कर सुनाता हूँ। वो फारसी में है पर गूगल पे उसका इंग्लिश ट्रांसलेशन अवेलेबल है। मेरे एक मित्र हैं, उन्होंने मुझे उसका हिंदी ट्रांसलेशन कर दिया है। उनका नाम है जयशंकर। वो हिंदी के साहित्य के बहुत प्रतिष्ठित कहानीकार हैं। कई कहानी संग्रह सात आठ, वो अब तो ज़्यादा हो गए होंगे, मैं दस साल पुरानी बात बता रहा हूँ आपको, उनके आ चुके हैं। तो उन्होंने ट्रांसलेशन किया, मैं उनको thank you धन्यवाद देता हूँ। अब सुनिए आप वो, हमारी आस्था किसी स्थान तक सीमित नहीं है। Our essence is not bound to any place. इस मदिरा की प्रबलता केवल प्याले प्याले तक निहित नहीं है। इस पात्र में चीन और भारत दोनों के अंश सम्मिलित हैं। हमारा शरीर तुर्की और सीरिया दोनों की मिट्टी से बना है। न तो हमारा दिल हिंदुस्तानी है, न सीरियाई है, न रूमी, और न ही इस्लाम के सिवा हमारी कोई मातृभूमि है। ये अल्लामा इक़बाल कह रहे हैं, न तो इस्लाम के अलावा हमारी कोई मातृभूमि है। एक आदमी जो खुलेआम कह रहा है कि हमारी भारत हमारी मातृभूमि नहीं है, हमें राष्ट्र की अवधारणा में विश्वास नहीं करता, ये आदमी को आप देशभक्त मान सकते हो? एक चीज और बता दूं, भारत के मुसलमान गाहे बगाहे एक शिकायत करते हैं, और वो शिकायत ये है कि हमारी देशभक्ति पर शक किया जाता है, हमसे बार बार देशभक्ति के सबूत मांगे जाते हैं। कभी किसी से बोल दो तो आप देखोगे ऐसे बयान आते हैं उनके क्या हिंदू से क्यों नहीं पूछा जाता तुम पहले हिंदू हो या भारतीय, हमसे क्यों पूछा जाता है कि तुम मुसलमान पहले हो या भारतीय पहले हो, हमसे बार बार क्यों राष्ट्रभक्ति का सबूत मांगा जाता है। बिल्कुल ये बात गलत है, किसी से सबूत मांगने की ज़रूरत नहीं है और न किसी पर शक करने की ज़रूरत। पर एक प्रश्न तो है कि ये जो अल्लामा इक़बाल ने कहा है कि हमारी कोई मातृभूमि नहीं है, हम राष्ट्र की अवधारणा में विश्वास नहीं करते, और राष्ट्र की अवधारणा का मतलब है इस्लाम की मौत, इसके बारे में क्या विचार है आपका? जो मुस्लिम बुद्धिजीवी हैं भारतवर्ष के, या जो मुस्लिम अशराफिया है, अशराफ मतलब अरिस्टोक्रेट्स, जो मुस्लिम अरिस्टोक्रेसी है, उसको बताना चाहिए वो इक़बाल की इस बात से सहमत है या नहीं, वो या इसको डिसोन करती है या रिपुडिएट करती है।
जहाँ तक मेरा सीमित ज्ञान है, आज तक किसी मुस्लिम विद्वान ने, जो बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटी I am you या जामिया मिलिया में पढ़ते हैं, कभी किसी ने रेपुडिएट नहीं किया। करा हो तो कृपया मुझे बताएं कि हम इक़बाल से असहमत हैं। वो तो सब कोर्स में चलती है उनके वहाँ पे एम ए वगैरह में। मैंने कहीं सुना है कि जामिया मिलिया के एम ए उर्दू, जो गलत हो सकता है, कोई सुना ही है मैंने, वहाँ पे इक़बाल की शिकवा नाम की वो प्रसिद्ध नज्म पढ़ाई जाती। तो आप उसको पढ़ाते हो तो फिर ये भी पढ़ाते हो, ऐसा हम मानते हैं कि कौमियत इस्लाम की जड़ कटती है या खाक में इस बुत को मिला दे। तो दोस्तों, इक़बाल ने दूसरा पाठ भारतीय मुसलमानों को क्या पढ़ाया? पहला पाठ क्या पढ़ाया? कि तुम भारतीय नहीं हो, भारत तुम्हारा वतन नहीं है। दूसरा पाठ क्या पढ़ाया? देशभक्ति में विश्वास रखना इस्लाम के लिए मौत के समान है, या देशभक्ति बुत परस्ती है, और बुत परस्ती इस्लाम में सबसे बड़ा पाप माना जाता है। इस्लाम में सबसे बड़ा पाप क्या है? इसमें सबसे बड़ा पाप है अल्लाह के अलावा किसी और को भगवान मानना, है ना, उसी को शिर्क करना बोलते हैं। तो अब तो मूर्ति की पूजा कर रहे हैं, मतलब इसको ही भगवान मान रहा है अल्लाह के अलावा, ये शिर्क हो गया, ये सबसे बड़ी पाप हो गया। अब एक बताइए, एक कम्युनिटी जिसका एक आइकॉन, ये बड़ा आइकॉन है इनका, ये विचार रखता है और वो उसमें आज भी श्रद्धा रखते हैं, उसके नाम के इंस्टीट्यूशन बनाते हैं, उसके नाम के कॉलेज में चला कोर्स हैं, उसके नाम की स्कॉलरशिप दी जाती है, इनाम दिए जाते हैं, वो कैसे देशभक्त हो सकती? या फिर इन लोगों को उसका खंडन करना चाहिए कि नहीं, हम इक़बाल की इस बात को नहीं मानते, पर यदि किसी ने माना हो तो मेरे को बताओ। मैं नहीं समझते कभी किसी ने आ, ये बात कही हो। अच्छा, अब अपन ये देखते हैं कि इक़बाल इक़बाल आगे एक कदम अब और आगे बढ़ते हैं। अभी तक ये दो पाठ पढ़ा चुके हैं भारतीय मुसलमानों को, अब वो तीसरा पाठ पढ़ाते हैं कि जिसका जो कहते हैं कि तुम भारतीय सभ्यता के हिस्से नहीं हो। किसी आदमी को बिल्कुल ही उखाड़ दिया यार इन्हें, हिंदुस्तान के मुसलमानों को इक़बाल की जो शिक्षा है वो तो भारत से पूर्णतः उखाड़ के फेंक देती बाहर। पहले वो क्या कहते थे, ईरान और रोम और मिस्र, ईरान और मिस्र रोमा सब मिट गए जहाँ से, मतलब वो भारतीय सभ्यता पे बड़ा गर्व करते थे। अब सुनिए आप, उनकी एक नज्म है, नौजवाना ने इस्लाम से खिताब, माने एड्रेस टू मुस्लिम यूथ। उसको शुरू के सिर्फ दो शेर सुनिए आप। ये दो शेर कहाँ दबा दिए गए हैं, क्यों नहीं किसी हिंदू को ये बताया? पर मैं एक बात बताता हूँ, यदि इसमें यदि हिंदुओं को ये सब चीज़ें नहीं मालूम तो इसके लिए दोषी कौन? इसके दोषी हिंदू इंटेलेक्चुअल ही है।
जो उसने नहीं बताया। उसे अब दूसरे सुनिए आप। कभी ए नौजवां मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने। तदब्बुर माने विचार करना, कल्पना करना, सोचना। तो वो कहते हैं कभी ए नौजवां मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, वो क्या गर्दू था तू जिसका है एक टूटा हुआ तारा। गर्दू माने आसमान। तो वो कह रहे हैं ए मुस्लिम नौजवान, कभी तूने विचार किया है, कभी तूने सोचा है कि तू किस आसमान का तारा है? यार ये प्रश्न एक भारतीय से पूछने की कोई बात है क्या? आपसे मैं पूछूं कि भाई आप किस आसमान के तारे? आपको मैं हिंदुस्तान के आसमान का तारा हूं, मैं भारत के आसमान का तारा हूं, है ना। पर यदि आपसे प्रश्न पूछा जा रहा मतलब कि, और ये पूछा जा रहा कभी तुमने विचार किया है, मतलब आप भारत के अलावा किसी और आसमान के तारे हो, जब तो प्रश्न पूछा जा रहा है। तो वो अगले शेर में बताते हैं कि तुम किस आसमान के तारे हो, मतलब किस सिविलाइजेशन के हिस्से हो। इसका भी इस शेर का भावार्थ यही है कि हे मुस्लिम नौजवान, कभी तूने विचार किया है कि तू किस सिविलाइजेशन का हिस्सा है? तू अपने आप को भारत में देख रहा है और तू मान रहा है कि मैं भारतीय सिविलाइजेशन का हिस्सा हूँ। अरे नहीं भाई, तू तो कहीं और का हिस्सा है, टूट के गिर गया तू तो यहाँ पे। वो क्या गर्दू था तू जिसका है एक टूटा हुआ तारा, तू तो यहाँ टूट के गिर गया है ना भाई। तो अब अगले शेर में बताते हैं तू किस आसमान का तारा, मतलब किस सिविलाइजेशन का हिस्सा है। वो कहते हैं तुझे इस कौम ने पाला है आगों से मोहब्बत में, और इस कौम ने, इस राष्ट्र ने तुझे प्यार से अपनी गोद में पाला है। वाह क्या बात है। तुझे इस कौम ने पाला है आगों से मोहब्बत में, कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजे सरेदारा। माने इस कौम ने तुझे अपने गोद में प्रेम से पाला है जिसने ईरान के शहंशाह का मुकुट अपने पाँव के नीचे कुचल दिया था। अब बताओ वो कौन लोग थे जिन्होंने ईरान के शहंशाह के मुकुट को पाँव में कुचल दिया था? कोई भारतीय तो नहीं था, आप लोग जानते हो। तो फिर कौन था वो? इनका इशारा हजरत का, हजरत का इशारा किसकी तरफ? इनका इशारा अरबों की तरफ। अरबों ने इस्लाम के उदय के बाद फिर जब इस्लाम का विस्तार करके करने के लिए सारी दुनिया में हमले शुरू किए तो इनने इस ईरान पे भी हमला किया और ईरान पे हमला करके उसको जीत लिया। तो ईरान को जो जीत लिया उसको एक कविता रूप में कह रहे हैं कुचल डाला था जिसने पाँव में ताजे सरेदारा। तो इन दोनों शेरों का सार क्या हुआ? तुम भारतीय सभ्यता के हिस्से नहीं हो, तुम अरबी सभ्यता के हिस्से हो। अब आप देखिए अल्लामा इक़बाल का तीसरा पाठ क्या है मुसलमानों के लिए, और अभी तक के तीन पाठ क्या है? तुम भारतीय सभ्यता के हिस्से नहीं हो, तुम अरबी सभ्यता के हिस्से हो, तुम्हारा धर्म राष्ट्रवाद और देशभक्ति के विरुद्ध है, वो कहता है ये तो मूर्ति पूजा है, तुम भारतीय नहीं हो, भारत तुम्हारा वतन नहीं है। अब अंतिम वो बात जो कहते हैं, जो जब मैंने पहली बार पढ़ी तो सच में मैं सन्न रह गया। और ये बात आज तक किसी ने बताई क्यों नहीं किसी, किसी इस, इस, इस देश के लोगों को। अब सुनिए आप, मैं अंग्रेजी में थोड़ा सा अंग्रेजी में पढ़ूंगा थोड़ा सा, है ना, क्योंकि आप हिंदी अनुवाद भी आप लोग समझ लेना या मैं कर दूंगा। The expression Indian Musalman, however convenient it may be, is a contradiction in terms. वो क्या कह रहे हैं? The Indian Musalman is a contradiction in terms. ये कंट्रोडिक्शन इन टर्म्स क्या होता है कि जैसे हिंदी में ऐसे बताऊं कि जैसे आप कहें कि बंध्या पुत्र या बांझ पुत्र, तो यदि कोई महिला बांझ है तो उसका पुत्र कैसे हो सकता है, है ना? और यदि उसका पुत्र है तो वो बांझ कैसे हो सकती है? तो ये है कंट्रोडिक्शन इन टर्म्स। तो ऐसे ही अब इसका यहाँ क्या अर्थ हुआ, इंडियन मुसलमान is a contradiction in terms, मतलब इंडियन है तो मुसलमान नहीं हो सकता और मुसलमान है तो इंडियन नहीं हो सकता। इससे बड़ी बात कोई हो सकती है? आज के बोलो तो, तो और इससे बड़ी बात, ये तो खुला राष्ट्रद्रोह है, खुला देशद्रोह था ये। ऐसी बात कहने वाले आदमी को दुनिया भर का सम्मान हिंदुस्तान में आज भी दिया जाता है। जबकि चाहिए तो ये कि ये Indian the expression Indian मुसलमान is a contradiction in term, ये बड़े बड़े हरूफों में लिख के ये जामिया मिलिया और ए एम यू के दरवाजे पर टांग देना चाहिए। पर तुम तो उसको एम ए और पी एच डी में पढ़ाते हो। तो दोस्तों ये इक़बाल वो है। अब आप लोग कल्पना कर सकते हैं कि इक़बाल का ये दूसरा इक़बाल जो है ये कितना देशभक्त था, कितना राष्ट्रभक्त था, कितना आ, क्या कहना चाहिए <clears throat> राष्ट्रवादी था, या हिंदू मुस्लिम एकता में ये कितना। अब मैं इस पॉइंट को लूंगा, ये बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट है, वो है हिंदू मुस्लिम एकता। चूंकि उनकी ये जो थी कि मजहब नहीं सिखाता आपस में बैर रखना, हिंदी है हम वतन है हिंदुस्तान हमारा, इससे लोग कहते हैं वो सर्वधर्म समभाव की बात करने वाला था। और उन्होंने राम पे भी कुछ कुछ अशार कहे हैं, तो उनमें से एक शेर अक्सर कोट किया जाता है। जो लोग इक़बाल को नहीं जानते उनको बेवकूफ़ बनाने के लिए ये शेर कोट किया जाता है। और ये शेर पार्लियामेंट में ये तुम्हारे अखिलेश यादव ने पढ़ा है। अभी ये कार्रवाई देखो तो, जब मैं इसको सुन रहा था सुन रहा था तो मैं सोचता कोई काउंटर क्यों नहीं करता इस आदमी को, है?
राजा भैया किए थे।
हाँ हाँ, राजा भैया भी किए थे, बिल्कुल सही बात। वो शेर सुनिए, है राम के वजूद पर हिंदुस्तान को नाज, अहले नजर समझते हैं उसको इमाम हिंद।
<clears throat> राम के अस्तित्व पर हिंदुस्तानियों को नाज है और उसे भी हिंदुस्तानी अपना नेता समझते हैं। खैर इसकी व्याख्या मैं नहीं करूंगा, मैं इस शेर से सहमत नहीं हूं। राम हिंदुओं के लिए कोई इमाम नहीं है, वो साक्षात पार ब्रह्म परमेश्वर है। इमाम क्या होता है? जो मस्जिद की पुलपिट खड़े, वो तुम्हारे मिंबर पे खड़े होकर नमाज पढ़वाता है। चलो इसके विस्तृत अर्थ को भी लगा लूं मैं तो, तो मतलब नेता, धार्मिक उपदेशक। तो क्या राम कोई नेता था हमारा? वो तो उसके चरित्र से नेता था, बाकी हिंदुओं की नज़र में वो पार ब्रह्म परमेश्वर है। यदि किसी को, और ये भी एक बहुत मजे की बात है, ये कौन कह रहा है? अल्लामा इक़बाल, इतना लर्नेड आदमी जिन्होंने जर्मनी से पीएचडी की थी, और उसको अल्लामा का मतलब होता है महाज्ञानी, ग्रेट लर्नेड मैन। जैसे अपने यहाँ पे महापंडित राहुल सांकृत्यायन होते हैं ना, तो ऐसे ही महापंडित का शुद्ध अनुवाद है ये अल्लामा। अल्लामा या अल्लामा का शुद्ध अनुवाद महापंडित। तो एक महापंडित ये कह रहा है कि राम इमाम हैं, इससे बड़ा अज्ञान क्या हो सकता है। इन मुसलमानों ने भारत में 700-800 साल शासन किया और उनके सबसे विद्वान आदमी ये नहीं जानते कि हिंदू राम को क्या मानते हैं, और किसी हिंदू ने कभी इनको नहीं बताया। एक लेख मुझे बताओ जिसमें किसी ने कहा हो कि हम इक़बाल की इस बात से सहमत नहीं है कि वो इमाम था हमारा, और हम हिंदू, हर हिंदू जानता है कि वो तो हमारे लिए पार ब्रह्म परमेश्वर थे। अब इसको कोई मुसलमान होता या मुझे मिले तो मैं उसको कहूँ देखो तुम ये इमाम नहीं था राम, पर राम फिर क्या था यदि कोई मुसलमान पूछे तो इस्लाम की भाषा में अल्लाह और हजरत मोहम्मद पैगंबर को मिला दो तो जो चीज बनेगी वो करीब करीब राम जैसी होगी। ये बात किसी की ने मुसलमानों को समझाई कभी? यदि ये बात मुसलमान 500 साल में समझ गए होते तो ये राम मंदिर का झगड़ा ही क्या था यार, ये किसी मंदिर का कोई झगड़ा नहीं था। पर कभी ये चीज मुसलमानों को बताई ही नहीं। मैं चुनौती दे रहा हूं, किसी मुसलमान ने राम को इस अर्थ में इस्तेमाल किया हो कभी तो। बहुत सी किताबें मैंने पढ़ी हैं बड़े बड़े विद्वानों की, ज़्यादा से ज़्यादा बहुत बहुत उदार यदि राम के प्रति वो, वो रखते हैं तो वो कहते हैं वो प्रॉफिट थे एक। राम प्रॉफिट नहीं है। प्रॉफिट का मतलब क्या होता है? दूत, मैसेंजर। इसलिए पैगंबर बोलते हैं, पैगाम लाने वाला माने मैसेज लाने वाला। तो राम किसी का पैगाम लाए थे? अरे राम तो साक्षात परम ब्रह्म था यार, वो किसका पैगाम लेके आएंगे? वो तो खुद पैगाम थे, वो परम ब्रह्म का, इसको कहते हैं अपने आप साकार रूप थे। अपने साकार निराकार दो किस्म की पूजा की जाती। पर आज तक भारत के मुसलमान इतने साल से शासन कर रहे हैं, पर कभी उनने हिंदुओं की किसी चीज़ को समझने की कोशिश ही नहीं की।
कहीं कहीं Ram जा कोई एक तो ज़्यादातर मुल्ला मौलवी तो इनको शैतान बोलते हैं, पर जो बड़ा पढ़ा लिखा हुआ सब हिंदुओं के बीच में जिसका उठना बैठना है तो वो कहते हैं वो एक प्रॉफिट थे। और इक़बाल जैसे आदमी ने उनको क्या कहा, इमाम। इमाम का ज़्यादा से ज़्यादा मतलब धार्मिक नेता या पथ प्रदर्शक, कुछ भी मान लो, तो Ram इन सबसे ऊपर था, अपन जानते हैं। खैर अपन अपने विषय पे आते हैं। तो अब ये चार पाठ वो पढ़ा चुके हिंदुस्तानियों को, हिंदुस्तानी मुसलमानों को। पहला, तुम भारतीय नहीं हो, भारत तुम्हारा वतन नहीं है। दूसरा, वतन परस्ती, देशभक्ति, राष्ट्रवाद, राष्ट्र के प्रति श्रद्धा रखना, उसके लिए त्याग बलिदान की भावना रखना बुत परस्ती है और ये इस्लाम के विरुद्ध है। तीसरा बात, तुम भारतीय सभ्यता के हिस्से नहीं हो। ये एक सबसे बड़ा झूठ था ये। आज भी अपन जानते हैं कि जो मुसलमान भारत के हैं इसमें से पंचानवे प्रतिशत यहीं के कन्वर्टेड हैं, है ना? तो उनके पूर्वज यहीं के हैं, वो अरब से कैसे हो गए? वो, वो अरबी सभ्यता के कैसे हो गए? पर तुम कह रहे नहीं उस आसमान का तारा है तू, कमाल है भाई। और चौथा, कोई भी आदमी एक मुसलमान कभी भारतीय नहीं हो सकता, यदि और भारतीय कभी मुसलमान नहीं हो सकता। Contradiction इन टर्म्स। अच्छा, और ऐसा नहीं है, वो इस बात को, अब वो, वो नेता भी थे, वो मुस्लिम लीग के नेता थे, तो वो कई व्याख्यान भी देते थे। तो उनके एक व्याख्यान की दो लाइन सुनिए आप, सिर्फ दो लाइन। हिंदुस्तानी मुसलमान को अपने को हिंदुस्तानी मुसलमान नहीं कहना चाहिए, क्योंकि मुसलमान का कोई देश नहीं होता। इससे स्पष्ट और कुछ हो सकता है? यदि मुसलमान का कोई देश नहीं होता तो हम फिर कैसे माने कि किसी आड़े वक्त में भारत नाम के देश के प्रति वो वफादार रहेंगे? यह है कि नहीं है प्रश्न? आज तक यह प्रश्न क्यों नहीं उठाया गया? या तो वो इक़बाल को आउटराइट रिजेक्ट करें कि नहीं हम ये बालू बातें नहीं मानते। यदि अभी कुछ दिन पहले, मेरे तारीख याद नहीं, शायद साल भर हो गया हो या उससे दिल्ली यूनिवर्सिटी से इक़बाल के पाठ को हटा दिया था, है ना। एक पर वो ये, ये सब के कारण नहीं हटाया था, उसको वो पॉलिटिकल साइंस की किताब में था, एक पॉलिटिकल थिंकर के रूप में हटा दिया था। पर ठीक है, कहीं से तो हटाया, पर असली तो ये है, यहाँ Poetry के रूप में ये Poetry है सब। तो कभी ये नौजवां मुस्लिम तदब्बुर भी किया तूने, ये नज्म है, कविता है ये। तो साहित्य के रूप में आप उसको पढ़ा जाता, पर वो साहित्य जो है वो कैसे विचारों का वाहक है, कैसे विचार ले जा रहा है, वो तो देखो। शायरी का, शायरी मुझे ही पसंद है, मैं भी पढ़ता हूँ, पर उसमें असली चीज विचार है। ये शायरी घोर देशद्रोही शायरी है।
खैर, अब मैं उस आ, मुद्दे को थोड़े से मैं टच करूंगा कि हिंदू मुस्लिम एकता, सर्वधर्म समभाव। क्या इक़बाल सर्वधर्म समभाव में विश्वास करते थे? शुरू के दो तीन सोर्स जो मैंने बताया उनसे तो लगता है, पर वो ही मैंने बताया कि 1908 के बाद वो अब बदल चुके हैं। अब अल्लामा इक़बाल के सिर्फ तीन विषय थे जिन पे वो कविता करते थे या भाषण देते थे, एक इस्लाम, दूसरा मुसलमान और तीसरा उम्मा। उम्मा माने मिल्लत को ही उम्मा भी बोलते हैं, है ना। तो अब वो सिर्फ तीन विषय बोलते हैं, तो अब वो <clears throat> और किसी विषय पर नहीं बोलते। तो अब उनकी एक बड़ी प्रसिद्ध नज्म है शिकवा, शायद आप लोगों ने नाम सुना हो। शिकवा जो है सर, अब माने 1908 के बाद सर्वधर्म समभाव पर उनके क्या विचार थे, शिकवा उसको समझने के लिए सबसे अच्छी कविता है। हम मैं फिर कह रहा हूँ, शिकवा हम इसलिए चर्चा कर रहे हैं ये जानने के लिए कि अल्लामा इक़बाल के सर्वधर्म समभाव पे 1908 के बाद क्या विचार थे। पहले तो वो मैं बता चुका हूँ कि काबे में बुत कदे में है यकसा तेरा जिया, ये ये आ, ये आयतें, एक आयत नाजिल हुई मुझ पर, गीता में है कुरान तो कुरान में गीता, ऐसी भी उनकी शायरी है। तो शिकवा की खासियत ये है, शिकवा पहली बात तो शिकवा के बारे में कुछ चीज़ें जान लीजिए। शिकवा वो नज्म है जो भारत और पाकिस्तान में जिसका पाठ कुरान के बाद सबसे ज़्यादा किया जाता है। और शिकवा वो नज्म है, यदि आपको भारत और पाकिस्तान के मुसलमानों का माइंडसेट समझना है तो शिकवा पढ़िए या शिकवा सुनिए। सुनिए क्यों बोल रहा हूँ, ये सब नेट पे अवेलेबल है और रिकॉर्डेड है। और अच्छा, वो पाकिस्तान का कोई गायक नहीं है जिसने शिकवा न गाया हो। हजारों लोगों ने शिकवा गाया है जो नेट पे आपको मिल जाएंगे। तो ये इतनी महत्वपूर्ण चीज़ है। भारत में शिकवा को ज़्यादा महत्ता, ये लोग शिकवा की ज़्यादा खुले काम पाठ नहीं करते, अपने आप तो करते हैं। वो क्यों करते हैं वो आपको आगे पास खुद पता लग जाएगा। तो शिकवा का अब मैं बताता हूँ शिकवा में क्या है। शिकवा एक ऐसी चीज़ है कि जो जैसे अपने यहाँ दोहा, सोरठा, चौपाई होती ना, तो उनकी एक खासियत रहती है, वही आपने रस छंद अलंकार पढ़े हो तो मात्रा वात्रा रहती ना, चौपाई और सोरठा और दोहे में फर्क होता है। ऐसे ही उर्दू शायरी का एक प्रकार होता है या एक छंद होता है, छंद का एक प्रकार होता है, उसको बोलते हैं मुसद्दस।
तो शिकवा मुसद्दस के फॉर्मेट में है। वो मुसद्दस क्या होता है, चार लाइन का, छह लाइन का एक स्टेंजा होता है, और चार लाइन एक ही रिदम में होती है और दो लाइन अलग होती है, पर वो दो लाइन ही पंच लाइन होती है। तो ये छह लाइन का, और इसको बंद भी बोलते हैं, तो छह लाइन का एक बंद। अब आप सोचिए कि शिकवा इतनी लंबी कविता है कि छह लाइन का एक बंद, और ऐसे इकतीस बंद हैं उसमें, इतनी बड़ी कविता है। तो अब ये तो इतनी तो सुनाना संभव नहीं, मैं कुछ आपको सुनाऊंगा, वो सुनाऊंगा जो सर्वधर्म समभाव पे अब इनके क्या विचार हैं वो जानने के लिए। तो शिकवा के जो इकतीस में से शुरू के आठ दस बंद हैं, उनमें अल्लामा इक़बाल ये बताते हैं कि या अल्लाह हमने तेरे लिए क्या क्या किया। अल्लाह से कह रहे हैं वो। अच्छा, शिकवा का नहीं, शिकवा का बता दूं, शिकवा का एक्चुअली ये है कि अल्लामा इक़बाल दुनिया के सारे मुसलमानों की तरफ से अल्लाह से शिकायत करते हैं, कंप्लेन करते हैं, है ना। तो अब वो कंप्लेन, वो दुनिया के सारे मुसलमानों के ऐसा जैसे वो उनके प्रतिनिधि हों, इस रूप में अल्लाह से शिकायत करते हैं। और उस शिकायत के शुरू के आठ दस बंदों में वो ये बोलते हैं अल्लाह से कि हे अल्लाह देख तेरे लिए हमने क्या क्या किया। अब ये अवधारणा ही एक अजीब सी है कि कोई कहे कि अल्लाह तेरे लिए हमने ये किया, तेरे लिए हमने वो किया। अपन लोग तो ऐसा सोच ही नहीं सकते कि हम भगवान से ये कहें कि हमने भगवान तेरे लिए या क्या। हमारे यहाँ कोई ऐसी कविता है जो कहती हो कि हे कृष्ण भगवान हमने तेरे लिए यह किया, हे Ram, हे हनुमान जी हमने तेरे लिए किया। हम ऐसी कल्पना ही नहीं कर सकते। हमारे यहाँ तो जो भक्ति भाव है वो सबसे बड़ी चीज़ है, और भक्त कभी भगवान से शिकायत कर ही नहीं सकता। नहीं, पर अल्लामा इक़बाल शिकायत करते हैं, और शिकायत में क्या करते हैं कि अल्लाह तेरे लिए हमने ये ये किया। अब एक बात बताओ, क्या कोई अल्लाह के लिए कुछ कर सकता है? आप कल्पना करो, आप हिंदू हो, क्या कोई हिंदू शंकर जी के लिए कुछ कर सकता है? अरे वो ही अपने लिए करते हैं भाई। पर इक़बाल कह रहे हैं कि नहीं अल्लाह हमने तेरे लिए क्या क्या किया वो तू सुन। और शिकायत ये कि हमने तेरे लिए ये किया, उसके बदले में तूने हमारे लिए कुछ नहीं किया, ये है असली वो शिकायत। तो वो शुरू के आठ दस बंदों में यही कहते हैं कि भाई हे अल्लाह तेरे लिए हमने क्या क्या किया। तो यहाँ पे वो ये बोलते हैं, जब वो अल्लाह के लिए एक बोलते हैं कि अल्लाह तेरे लिए हमने ये ये किया, तो इसका अर्थ क्या है? ये तो सब जानते हैं कोई अल्लाह के लिए कुछ नहीं कर सकता, इंसान क्या करेगा अल्लाह के लिए यार। तो फिर क्या मतलब है इसका? इसका मतलब ये है कि अल्लाह तेरे मैसेज को दुनिया में फैलाने के लिए हमने क्या किया, और तेरा मैसेज क्या है? इस्लाम। तो मतलब वो शुरू के आठ दस बंदों में ये बताएंगे कि हमने दुनिया में इस्लाम को फैलाने के लिए क्या क्या किया।
तो ये जो शिकवा है ये आपको इतिहास के भी बहुत से मिथकों को तोड़ेगा। मुझे इसलिए शिकवा बहुत पसंद था। तो मैं आपको शिकवा के बंद सुनाता हूँ और उनको एक एक पे अपने कमेंट्स दूंगा। मैं फिर कह रहा हूँ इकतीस में से छः सात सुनाऊंगा बस, है ना। तो पहला बंद सुनिए आप। हमसे पहले था अजब तेरे जहां का मंजर, कहीं मस्जूद थे पत्थर तो कहीं माबूद सजर, खू गरे पैकरे महसूस थी इंसान की नज़र, मानता कोई फिर अनदेखे खुदा को क्यों कर, तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुब्बते बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा। मैं आपको बता चुका हूँ कि अल्लाह का काम करने का मतलब क्या है, इस्लाम को दुनिया में फैलाना। तो वो क्या कह रहे हैं, कुब्बते बाजू मतलब बाहुबल, कुब्बते बाजू का मतलब यही है, या और हम मसल पावर। तो माने वो कहते हैं तेरे पैगाम को हमने मसल पावर से दुनिया में फैलाया, बाहुबल से दुनिया में फैलाया। उस ये इसका अर्थ है। मैं और जो मैं बता रहा हूँ इतिहास वाली बात आगे बताऊंगा आपको, पर पहली दो लाइन भी अच्छी है, उसका पूरा पूरा बंद अच्छा है, सुनिए। वो कहते हैं हमसे पहले था अजब तेरे जहाँ का मंजर, माने वो पूरे मुसलमानों की तरफ से बोल रहे हैं, तो वो कह रहे हैं हम मुसलमानों की दुनिया में आने के पहले अजीब मंजर था, अजीब माहौल था, माने सिनेरियो था। कहीं मस्जिद थे पत्थर, मस्जिद माने जिसका सजदा करे, जिसकी पूजा करे, तो कहीं पत्थरों की पूजा हो रही थी, तो कहीं माबूद सजर, और कहीं सजर माने वृक्ष, तो कहीं वृक्षों की पूजा हो रही थी। मतलब हम मुसलमानों के आने के पहले दुनिया में कहीं पत्थरों की पूजा हो रही थी, तो कहीं झाड़ों की पूजा हो रही थी। अब ये क्यों हो रही थी अगली लाइन में बताते हैं। खू करे पै करे महसूस थी इंसान की नज़र, माने इंसान यानी मानव अपने पूर्वजों जो करते आए थे उसी की आदत थी उसको। अब हमारे पिताजी मूर्ति पूजा कर रहे तो हम भी कर रहे हैं, अब तू अल्लाह तो दिखता नहीं है तो तेरी पूजा कैसे करें। अब जो जो, जो चीज़ खानदान चला आ रहा है, है ना भाई, जो दादा परदादा करे यार वो हम करते थे। खुगर माने होता आदि होना किसी चीज़ के, तो हमारे पीढ़ियों जो काम चला रहा हम उसके आदि थे। और पैकर माने मूर्तियाँ, तो वो कह रहे मूर्ति पूजा के हम आदि थे, हमारे दादा भी करते थे, पिताजी भी करते थे, हम भी कर रहे हैं। अब तेरी पूजा कैसे करते, पूजा का मतलब तेरे को कैसे भगवान मानते, क्योंकि तू तो दिखता नहीं। मानता कोई फिर अनदेखे खुदा को क्यों कर, तो खुदा तो दिखता नहीं है, अल्लाह तो दिखता नहीं, तो क्यों माने उसको। और रही बात मूर्ति पूजा की, तो वो तो हमारे खानदानी काम था, हमारे पीढ़ियों से चला आ रहा था। खू करे पे करे महसूस थी इंसान की नज़र, मानता कोई फिर अनदेखे खुदा को क्यों कर। तो अनदेखे खुदा कोई नहीं मानता था, फिर कैसे माना? तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, ये भगवान से बोल रहे हैं, तुझको मालूम है लेता था कोई नाम तेरा, कुब्बते बाजुए मुस्लिम ने किया काम तेरा। फिर हमने बाहुबल से मसल पावर से दुनिया को ये आदत डाली थी तेरा नाम लें, माने मुसलमान बन जाएं, यही उसका। तो मतलब इसका अर्थ क्या है कि दुनिया में हमने शक्ति के दम पे मसल पावर से इस्लाम को फैलाया। आगे वाला अब सुनिए आप।
वो उसमें ये कहते हैं कि दुनिया में बहुत सारे देश थे, वहाँ अलग अलग कम्युनिटियाँ रह रही थी, उनमें से एक कम्युनिटी पर कोई ने तेरा काम नहीं किया। अल्लामा इक़बाल मुसलमानों की तरफ से अल्लाह से क्या कह रहे हैं, सुनो आप, कि दुनिया में अलग देशों में अलग अलग लोग रह रहे थे और पर तेरा काम किसी ने नहीं किया, मतलब तेरे इस्लाम को किसी ने नहीं फैलाया। अब सुनिए, बस रहे थे यहीं सलजूक भी तूरानी भी, अहले ची चीन में ईरान में सासानी भी, इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में थे यहूदी भी नसरानी भी, नसरानी मानी ईसाई। पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, वो बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने। मतलब सलजूक सलजुक तुर्क, ये सैलूक बस रहे थे यही सलजूक भी तूरानी भी, मतलब तुर्क तूरानी, ईरान में ईरानी रह रहे थे, चीन में चीनी रह रहे थे, और यहूदी रह रहे थे, ईसाई सब रह रहे थे, और कोई ने तेरा काम नहीं किया। हम ही मुसलमान थे जिनने तेरे प्रचार के लिए तलवार उठाई। क्या कह रहे हैं? पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, और जो बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने। मतलब हमने तलवार के दम से दुनिया में इस्लाम को फैलाया, ये इसका अर्थ है। अब आज जो भारत के इतिहास में जो विमर्श चल रहा है वो ये कह रहा है कि इस्लाम तलवार से नहीं फैला, या आप किसी पढ़े लिखे बीच में बोल दो जरा, या टीवी की डिबेट में कहीं बोल दो कि इस्लाम तलवार से फैला, जो सच्चाई है, तो सब आप पे टूट पड़े, नहीं ऐसा नहीं, तलवार से नहीं फैला, वो तो उसमें कुछ गुण थे जिसके कारण वो फैल गया। पर अल्लामा इक़बाल कितने साफ शब्दों में कह रहे हैं, पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने, कुब्बते बाजुए मुस्लिम ने किया काम किया। वो साफ कह रहा हमने बाहुबल से और तलवार से दुनिया में इस्लाम को फैलाया। <coughs> ये अभी जो इस विमर्श चल रहा है इतिहास का, तो उसको कितने साफ शब्दों में वो एक्सपोज कर रहे हैं। आगे सुनिए आप, थे हम ही एक तेरे मार का आ रहा हूं मैं। मार का आ रहा हूं माने होता है युद्ध अभियान, बैटल एक्सपीडिशंस। थे हम ही एक तेरे मार का आ रहा हूं मैं। खुश्कियों में कभी लड़ते तो कभी दरियाओं में, खुश्की माने रेगिस्तान, तो कभी रेगिस्तानों में लड़ते कभी नदियों में लड़ते। थे हम ही एक तेरे मार का आ रहा हूं मैं, खुश्कियों में कभी लड़ते तो कभी दरियाओं में, और दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, तो कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में। तो मैं दो तो अर्थ बता चुका हूं। अब तीसरा, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं, इसका क्या अर्थ? कलीसा बोलते हैं चर्च को। अल्लामा इक़बाल ताल ठोक के कह रहे हैं कि दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, मतलब हम जीतते जीतते यूरोप पहुंचे, हमने यूरोप के देश जीते, और यूरोप के देश में रहते थे ईसाई लोग, जो लोगों के चर्च थे, कलीसा थे, तो हमने उन कलीसाओं पर कब्जा किया, उन्हें तोड़ा, उन पे मस्जिद बनाई और उन पे अजाने दी। It is so simple, isn't it?
भाई दी अजाने कभी यूरोप के कलीसा में, तो कैसे दी अजाने तुमने? यूरोप के कोई ईसाइयों ने तो नहीं कहा आओ भैया हमारे चर्च पे तुम अजाने दो, ऐसा तो नहीं हुआ होगा। जो हुआ वो मैंने आपको बता दिया। मैंने क्यों बता दिया? क्योंकि हम जानते हैं सब हमारे यहाँ भी हुआ है। यदि कोई मुझसे कहे कि इस इस इसको जैसे वो आजकल फिल्मी गानों में रीमिक्सिंग होती है ना, पहले होती थी, पता नहीं अब होती है कि नहीं होती, तो इसको मैं रीमिक्स करके ऐसा कह सकता हूँ, दी अजान कभी सोमनाथ के मंदिर पर, तो कभी काशी की मथुरा की जन्मभूमि पर, तो कभी काशी के शिवाला में। इसको कैसे बोल सकते? क्योंकि ये सब यहाँ हुआ है। जब भारत में भी ये सब हुआ है, हम जानते हैं कि इन्होंने कहाँ कहाँ के मंदिर तोड़े हैं, तो इस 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 इक़बाल के इस लाइन को ऐसा कह सकते हो कि दी अजाना कभी सोमनाथ के मंदिर पर, तो कभी मथुरा की जन्मभूमि पर, तो कभी काशी के शिवाला में। ये सब यहाँ भी हुआ है। इक़बाल कितने साफ शब्दों में कह रहे हैं कि हमने दूसरों के धर्म स्थल तोड़े और उनको मस्जिद बनाई और उन पर अजाने दी। पर हमारे यहाँ क्या चलता है इतिहास? नहीं, मुसलमानों को मंदिर नहीं तोड़ा। और कुछ लोग तो ये कहते नहीं इस्लाम ये नहीं सिखाता, इस्लाम तो ये सिखाता है दूसरे धर्मों का सम्मान करना। अल्लामा क्या कह रहा है? दी अजाने कभी यूरोप के कलीसा में। तो ऐसा तो नहीं हुआ होगा कि वो पोप गया होगा, आ भैया हमारे इन पे तुम अजाने दो। ठीक है, आगे आप देखिए, शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, और कलमा पढ़ते थे हम छाव में तलवारों की। बातें देखो आप, कलमा पढ़ते थे हम छाव में तलवारों की। अगला बंद सुनिए आप। तू ही कह दे उखाड़ा दरे खैबर किसने, शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने, तोड़े मखलू के खुदा बंदों के पैकर किसने, और काट के रख दिए कुफ्फार के लश्कर किसने। किसने ठंडा किया आतश कदाए ईरा को, किसने फिर जिंदा किया तच कराए यजदा को। शायरी इन इक़बाल शायरी की खासियत, फोर्स देखिए आप, इसमें शायरी का फोर्स, इसलिए मैंने इसको पूरा पढ़ा। अब मैं आपको इसका अर्थ बताता हूँ। तू ही कह दे उखाड़ा दरे खैबर किसने, तो इसका इतिहास ये है कि पैगंबर मोहम्मद के समय ही अरब में मदीना से 200 किलोमीटर, दो ढाई सौ किलोमीटर उत्तर की दिशा में एक बस्ती थी। उस बस्ती का नाम था खैबर। मैंने जब शुरू में इसको पढ़ा ना, तो अपन तो खैबर माने वो खैबर दर्रा जानते हैं जिससे सारे विदेशी हमलावर आए हैं अपने देश में। तो मैं सोचता था कि दर्रे पे, दर्रे खैबर माने खैबर का दरवाजा। तो मैं सोचता था खैबर दर्रे पे कौन सा दरवाजा है यार, था या रहा होगा जिसको किसी ने उखाड़ दिया। पर फिर जब मैंने पैगंबर मोहम्मद की जीवनी पढ़ी तो फिर मुझे इसका पूरा अर्थ समझ में आ गया। वो कह रहे हैं तो जो 200 किलोमीटर दूर खैबर बस्ती थी, उस बस्ती में यहूदी लोग रहा करते थे। तो पैगंबर मोहम्मद ने सन 628 में, एक आध साल कम ज़्यादा हो सकता है, खैबर पे हमला किया।
और इस हमले में पैगंबर मोहम्मद स्वयं शामिल थे, हजरत स्वयं शामिल थे इसमें, इसीलिए इसको गजवा ए खैबर कहते हैं। गजवा का मतलब होता है वो हमला या वो युद्ध जिसमें हजरत मोहम्मद पैगंबर स्वयं शामिल हों, उसको गजवा कहा जाता है। बाकी सब जंग हैं, पर गजवा माने पैगंबर मोहम्मद उसमें शामिल है, तो इसको गजवा ए खैबर कहा जाता है। इसका साफ है कि पैगंबर उसमें शामिल थे। अब जब पैगंबर, अच्छा वो जो यहूदी लोग थे ना, तो वो किले, वो किलों में रहते थे और वो किले जो किले थे उनके दरवाजे बड़े मजबूत थे। वो किलों के जब पैगंबर की सेना काफ़ी कोशिश करती रही, वो किले के दरवाजे को नहीं तोड़ पाई, तो कहते हैं कि एक बार उन्होंने पूछा कि अली कहाँ है? अली माने हजरत अली। तो लोगों ने कहा उनकी, उनका स्वास्थ्य ठीक नहीं है, तो उनका अली को बुलाओ। अली हाजिर हुए, तो उन्होंने पूछा अली क्या हो गया तुम्हें? तो बोले, मेरी आंखों में तकलीफ है। तो उन्होंने अपना थूक निकाला और उनकी आंखों में लगा दी, आंखें ठीक हो गई। और उन्होंने कहा आज के युद्ध का नेतृत्व या आज के हमले का नेतृत्व अली खुद करेगा। और वो झंडा जिसको वो नेतृत्व दे सौंपते थे, झंडा उसको दे देते थे। तो अली को झंडा सौंप दिया। अली पहुंचे मैदान जंग में। तो वहाँ पर जो, जो खैबर का जो एक योद्धा था, शायद उसका नाम मारवाह था, मेरे को अब याद नहीं है, बहुत पहले पढ़ा था मैंने। तो उस, वो, वो भी बहुत बड़ा योद्धा था। तो उन्होंने कहा ऐसा करते हैं यार, सेना मत कटवाओ, दोनों आपस में लड़ो, ड्वेल कर लो, है ना, जो जीतेगा वो जीत गया। तो अली और मारवाह का ड्वेल हुआ, अली ने उसको मार डाला। वो गुस्से में वो जो किले का दरवाजा था उसको एक हाथ से उखाड़ दिया। वो कहते हैं दरवाजा इतना वजनदार था कि एक बार में 25 आदमी भी उसको नहीं उठा सकते थे। इतिहास की इस घटना को इस शायरी में याद किया जा रहा है। अब सुनिए फिर से, तू ही कह दे उखाड़ा दरे खैबर किसने। अब मैं समझता हूँ आपको समझ आ गया होगा इसका अर्थ। शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने? तो कैसर के शहर का मतलब क्या है? पहले तो कैसर का अर्थ समझ लीजिए। रोम के राजा को बोलते थे सीजर, उस सीजर को ही अरबी भाषा में कैसर बोलते हैं। तो वो ये कह रहे हैं <clears throat> जो शहर कैसर का था माने सीजर का था, उसको किसने जीता? तू ही कह दे उखाड़ा दरे खैबर किसने। शहर जो कैसर का था उसको किया सर किसने? तो एक शहर था कॉन्स्टेंटिनोपोल, वो ईस्टर्न रोमन एम्पायर की राजधानी थी। आजकल वो इस्तांबुल कहलाती है। ये मुसलमानों ने जहां भी गए हैं सब जगह शहरों के नाम बदले। आपने देश में तो अपने को मालूम ही है, अगर से वो बातें दबा दी गई, कोई नहीं कहता। इस औरंगजेब ने मथुरा का नाम बदल के इस्लामाबाद कर दिया था। ये मंदिर तोड़ने के बाद, कृष्ण जन्मभूमि के तोड़ने के बाद इसका नाम इस्लामाबाद था, और काशी का मंदिर तोड़ने के बाद उसका नाम अहमदाबाद मोहम्मदाबाद रख दिया था। पर वो तो हिंदू नहीं माने कि हमारे सदियों से तीर्थ, हम क्यों यार मोहम्मदाबाद बोले। तो वो मथुरा काशी बरकरार रहे, पर इन्होंने सब जगह ये किया, वहाँ जाके उसका नाम इस्तांबुल कर दिया। तो सन पंद्रह सौ तिरतालीस में या कुछ ऐसे, या या चौदह सौ तिरपन में, ऐसा कुछ है, थोड़ा मुझे याद नहीं, चौदह सौ तिरपन मान लो, चौदह सौ तिरपन में इन टर्कों ने हमला किया। जो, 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 जो देश आज टर्की है ना, इसका पहले नाम अनातोलिया हुआ करता था। तो तुर्कों ने अनातोलिया पे हमला किया। तुर्क मुसलमान हो चुके थे उसके पहले, कन्वर्ट हो चुके थे, और अनातोलिया को जीत लिया। और, और अनातोलिया की राजधानी जो कॉन्स्टेंटिनोपोल थी उसको भी जीत लिया। और इसी कॉन्स्टेंटिनोपोल में हेजिया सोफिया का गिरजाघर था, उसी हेजिया सोफिया के गिरजाघर को मस्जिद में बदल दिया और उस पर अजानें दी। अब आप याद करिए, वो कहते हैं ना, दी अजानें कभी यूरोप के कलीसाओं में, यही था वो हेजिया सोफिया का गिरजाघर या कलीसा, जिसको आपने जीता, उसको मस्जिद में बनाया और वहां अजानें दी। <clears throat> वो तो कमाल अतातुर्क आने के बाद उसने उस मस्जिद को म्यूजियम में बदल दिया था, और अब वो फिर से उसको उनने मस्जिद में बदल दिया। अब अगला सुनिए आप, तोड़े मखलूके खुदा बंदों के पैकर किसने, और काट के रख दिए कुफ्फार के लश्कर किसने। मखलूके खुदा बंद के पैकर का मतलब क्या होता है? इंसान के द्वारा बनाई भगवानों की मूर्तियां। अल्लामा इक़बाल कितने गर्व से शान से कह रहे हैं, किसने मूर्तियों को तोड़ा? हमने तोड़ा, हम मुसलमानों ने तोड़ा, है ना। अच्छा, और अगली लाइन क्या कहती, काट के रख दिए कुफ्फार के लश्कर किसने। कुफ्फार, इसका मतलब भारत के संदर्भ में यह है, काफिर का बहुवचन होता है कुफ्फार, हाँ, और लश्कर माने सेना है। तो काफिरों की सेनाओं को किसने काट के रख दिया? भारत के संदर्भ में इसका क्या अर्थ है? भारत के संदर्भ में इसका ये अर्थ है कि भारत में पहला मुस्लिम हमलावर आया सात सौ बारह बिन कासिम। तो बिन कासिम ने जब सिंध पे हमला किया तो वहाँ का राजा दाहिर था। तो दाहिर और बिन कासिम की टक्कर में राजा दाहिर की सेनाएं कुफ्फार का लश्कर थी। फिर एक और लुटेरा आया तीन सौ साल बाद, महमूद गजनवी, उसने जब पंजाब पे हमला किया तो जयपाल वहाँ का राजा था। तो जयपाल और महमूद की टक्कर में जयपाल की सेनाएं कुफ्फार का लश्कर थी। फिर उसके बाद गौरी और पृथ्वीराज की युद्ध में पृथ्वीराज की सेना कुफ्फार का लश्कर थी। माने ये सारी कुफ्फार की लश्कर वो थी जो भारतीय थे।
वो जो भारतीय थे वो भारतीयों के काटने को कितने गर्व से इक़बाल कह रहे हैं, काट के रख दिए कुफ्फार के लश्कर किसने। जैसे भारतीय के लिए गर्व की बात है, तुम्हारी सेनाएं कट रही हैं और तुम बड़े गर्व से कह रहे हो। ये ये एक इक़बाल एक, एक देशभक्त का नमूना है, इक़बाल की देशभक्ति का एक शानदार नमूना है ये। खैर अगली लाइन और सुनिए, किसने ठंडा किया आतश कदा ए ईरान को। आतश कदा ईरान में इस्लाम के पहले जरथुस्त्र को मानने वाले लोग रहा करते थे और वो आग की पूजा करते थे, इसलिए उनके मंदिरों को आतिश कदा बोलते हैं, क्योंकि फारसी में आग माने आतिश। तो वो कह रहे किसने ठंडा किया आतश कदा ईरान को, मतलब किसने ईरान के आतिश कदों को ठंडा कर दिया। ये तो मेटाफर है, इसका अर्थ ये है किसने ईरान से जरथुस्त्र के धर्म को नष्ट कर दिया, किसने पारसियों के धर्म को नष्ट कर दिया। आपने एक धर्म नष्ट कर दिया, आपने एक सभ्यता नष्ट कर दी, आपने एक कल्चर नष्ट कर दिया, और मिस्टर इक़बाल आप उसको इतने गर्व से कह रहे हो, और इसका पाठ पूरे भारत और पाकिस्तान में गर्व से किया जाता है। किसी के कल्चर और सभ्यता और धर्म को नष्ट करके आप कितना गौरव अनुभव कर रहे हैं। खैर <clears throat> अब आ, मैं इस इसका आखिरी शेर आपको सुनाता हूं। किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे। हैबत माने भय, सनम माने मूर्ति। अरबी भाषा में मूर्ति को सनम बोलते हैं और उर्दू शायरी में प्रेमिका को भी सनम बोलते हैं। आपने बहुत से फिल्मी गानों में सुना होगा ना, ए सनम ओ सनम, <laughs> तो प्रेमिका को भी सनम बोलते हैं। तो वो कह रहे हैं कि किसके भय, किसकी हैबत, हैबत माने भय जैसे मैंने बताया, किसकी हैबत से मूर्तियां सहमी हुई रहती थी और मुंह के बल गिर के हो अल्लाह हो अहद कहती थी। किसके हैबत से, किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे और मुंह के बल गिर के हो अल्लाह हो अहद कहते थे। मतलब किसके आतंक से मूर्तियां सहमी हुई रहती थी और जैसे ही वो आदमी सामने पड़ता था तो भड़ाम से नीचे गिरती थी और अल्लाह अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह बोलने लगती थी, मतलब मुसलमान हो जाती थी। तो इसका पहला अर्थ तो ये है कि भारत में जो लोग मुस्लिम कन्वर्ट हुए हैं वो आतंक के कारण हुए हैं, सीधा सा अर्थ ये। पर ये उसके हिसाब से ये अतिशयोक्ति अलंकार है, मतलब मूर्तियां तो पत्थर की होती, वो तो कोई सहमति नहीं है। पर इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ ये है कि हम मुसलमानों के आतंक से काफिर तो काफिर, उनकी मूर्तियां तक सहमी हुई रहती थी। ये कहने का एक ढंग है, एक अतिशयोक्ति अलंकार। ये अल्लामा इक़बाल, अब आप बताइए क्या ये सर्वधर्म समभाव वाला अल्लामा इक़बाल है? तो दोस्तों सर्वधर्म समभाव का ये हुआ। मैंने आपको जितनी जो जो अवधारणाएं हिंदू लोग इक़बाल के बारे में है सबका बता दिया कि दो उन्नीस सौ आठ के बाद क्या हुआ। और आखिरी का शेर अब आपको सुनाता हूँ जो और भी बहुत अच्छा है। वो कहते हैं कि वफा न, वो उनका एक नज्म है जवाब शिकवा, शिकवा के बाद उन्होंने जवाब शिकवा भी लिखा। उसका अंतिम शेर सुनिए आप।
उसका अंतिम शेर है, हाँ, <clears throat> नगमा हिंदी है, है तो क्या लय तो हिजाजी है मेरी। एक शेर है बहुत अच्छा, जिसका अर्थ ये है कि मैं कहने को तो हिंदुस्तानी हूँ, पर स्वभाव कर्म और उससे मैं अरबी हूँ। नगमा हिंदी है तो क्या लय तो हिजाजी है मेरी, एक ऐसा शेर है। अजमी खुम है तो क्या मैं तो हिजाजी है मेरी, और नगमा हिंदी है तो क्या लय तो हिजाजी है मेरी। इसका मतलब खुम माने बोलते तो मटका जिसमें शराब रखी रहती है। तो वो कह रहा मेरा शराब का मटका तो अजम है, मतलब नॉन अरब है, पर उसमें रखी हुई शराब अजब अरबी है, हिजाज माने अरब। तो वो कहते हैं मेरा मटका नान अरब है, पर उसमें रखी हुई शराब तो अरबी है, और नगमा हिंदी है तो क्या मतलब मेरा जो गीत है वो तो हिंदी है, तो क्या हुआ। देखो कितने अपोलोजेटिक हो रहा है वो, जो आदमी कहता था सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, अब वो कह रहा है नगमा हिंदी है तो क्या लय तो हिजाजी है मेरी, पर उसकी जो धुन है वो अरबी है। यानी मेरा मटका भले ही हिंदुस्तानी हो, मतलब सार ये है कि मैं कपड़े उससे कपड़े लत्तों से सूरत शकल से हिंदुस्तानी दिखता हूँ, पर मेरी आत्मा अरब की है। ये सारे जहां से अच्छा कहने वाला इक़बाल है। तो दोस्तों मैंने सारे जो हिंदुओं को भ्रम थे, अगली शायरी में किस तरह से वो बदल गए इक़बाल, वो आप लोगों को विस्तार से बताया।